हेलो प्यारे बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास सेकंड के सब्जेक्ट इंग्लिश के वीक नंबर 5 की वर्कशीट नंबर 25 को सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं आपकी वर्कशीट 16 फरवरी 2022 के लिए, जिसकी थीम है clean our river share a story. Good morning students, I hope you are healthy and fine. आशा करती हूँ कि आप स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। Do you remember the story of Mithu? क्या आपको रिमेंबर याद है the story, कहानी of Mithu? It means Mithu जो पैरट है उसकी कहानी याद है क्या आपको? Which we read in our previous worksheet. Which जो कि we read हमने पढ़ी है, इन अवर हमारी प्रीवियस पिछली वर्कशीट, जो कि हमने अपनी पिछली यानी कि पुरानी वर्कशीट में पढ़ी है। We have read that Mithu the parrot, हमने जो है मिट्ठू the parrot हमने पढ़ा था कि मिट्ठू पैरट जो है उसने टुक लिया किसको? गोलू the hippopotamus. Golu कौन है? उसका फ्रेंड है हिप्पोपोटेमस, उसे अपने साथ लिया टू मीट his friends, अपने दोस्तों से मिलवाने के लिए। Now look at the pictures given below carefully. Now अब look at the pictures, pictures को देखिए, गिवन बिलो जो कि नीचे दी गई हैं, केयरफुली सावधानी से। अब नीचे दी गई पिक्चर्स को ध्यान से देखिए। And create your own story. And create बनाइए, उत्पन्न करिए, it means आपको बनानी है your own अपनी स्वयं की स्टोरी कहानी, अबाउट किसके बारे में, what might have happened कि क्या हो सकता है, after all these animals met, इन सभी जानवरों के मिलने के बाद। अब आपको अपनी इमेजिनेशन करके, कल्पना करके कहानी बनानी है कि इन सभी दोस्तों के मिलने के बाद कहानी में आगे क्या हो सकता है। You may also take help of the words given below. You may take, आप ले सकते हैं, ऑल्सो भी, हेल्प किसकी सहायता, ऑफ the words उन शब्दों की सहायता, गिवन बिलो जो कि नीचे दिए गए हैं। Tell the story in English और इन your mother tongue. आप जो है अपनी मदर टंग में, जो आपकी अपनी भाषा है उसमें भी, या फिर इंग्लिश में स्टोरी को बता सकते हैं। Share it with your teacher, और इसे अपने टीचर्स के साथ शेयर करें। You can share an audio recording with your teachers too. आप अपने टीचर्स को ऑडियो रिकॉर्डिंग, it means अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड करके भी बता सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। यहाँ पर वर्ड्स हैं रीड अलाउड, थोड़ा तेज़ आपको पढ़ना है। रिवर नदी, फ्रूट्स फल, पिकनिक हैप्पी खुश, प्लेइंग खेलना, ट्रीज पेड़, एप्पल सेब, एट खाए, थ्रो फेंकना, स्विम तैरना, इंजॉय आनंद लेना, शेयर बांटना। अब यहाँ पर पिक्चर आप देख सकते हैं, कैमिलियन है, यहाँ पर ये एलिफेंट है, और यहाँ पर ये है मंकी मोन्टू, और ये है उसका दोस्त गोलू the hippopotamus, और ये है पैरट, पैरट का नाम क्या था? मिट्ठू।
अब यहाँ पर ये जो है रिवर में नहा रहे हैं, पानी को फेंक रहे हैं एक दूसरे के ऊपर। यहाँ पर ये जो है मंकी पेड़ पर बैठा हुआ है और ये तोता जो है उड़ रहा है। तो हमें इस पिक्चर को देखकर इमेजिनेशन करनी है और एक स्टोरी बनानी है। तो हम इस तरीके से स्टोरी बनाएंगे। Mithu the parrot went to the jungle for a picnic with his friends. Mithu the parrot, Mithu तोता अपने दोस्तों के साथ पिकनिक मनाने के लिए जंगल गया। They went to an apple tree, सेब के पेड़ के पास गए। मोन्टू the monkey, Montu जो बंदर था, प्लक, उसने तोड़ा क्या, एप्पल्स को तोड़ा। And throw the apples to his friends, और अपने दोस्तों के पास एप्पल्स फेंके। They all ate apples, उन सभी ने एप्पल्स खाए, सेब खाए। The fruits were red and sweet, fruits जो फल थे बहुत ही मीठे थे और लाल थे। They all enjoyed eating and sharing the apples together, उन्होंने एक दूसरे के साथ एप्पल्स बांटकर और खाकर एंजॉय किया, आनंद लिया। आफ्टर it, इसके बाद they swim and play into the river near the apple tree, इसके बाद वे एप्पल ट्री के पास में जो नदी थी उसमें खेलते हैं और आनंद लेते हैं और तैरते हैं। तो आप इस तरीके से स्टोरी कंप्लीट करेंगे। Now talk time. Dear children, प्यारे बच्चों, look at the picture given on the right hand side. Right hand side पर ये जो पिक्चर दी गई इसे ध्यान से देखिए। What do you think, आपको क्या लगता है? The girl in the picture is thinking about, कि इस पिक्चर में जो गर्ल है किसके बारे में सोच रही होगी। इमेजिन, कल्पना करो, एंड क्रिएट their dialogues, और अपने संवाद बनाओ। से देम आउट लाउड, और उन्हें जोर से बोलो। And write them in your notebook, और अपनी नोटबुक में लिखो। You may take the help of your elders too, आप अपने बड़ों की भी मदद ले सकते हैं। तो ये जो लड़की है, यहाँ पर ये पिक्चर्स दिखाई गई हैं, कैमल है, डेजर्ट है, यहाँ पर ये फुटवेयर है, ये घर है, खाना है। तो ये लड़की जो है ये सोच रही होगी कि what type of food is available in Rajasthan, की राजस्थान में किस तरीके का खाना मिलता है। How do camels walk in the desert, की डेजर्ट में, रेगिस्तान में ऊँट कैसे चलते हैं। What kind of footwear would be found in the market there, कि वहाँ के जो बाजार हैं उनमें किस तरीके के फुटवेयर मिलते हैं। तो ये लड़की जो है इस तरीके से सोच रही होगी। तो आप भी इसी तरीके से इमेजिन करेंगे और अपने डायलॉग्स क्रिएट करेंगे और इन्हें यहाँ लिखेंगे। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.